बरसात या सर्दी के मौसम में ठंड होने के कारण इडली Dosa batter अच्छे से फर्मेंट नहीं होता है। तो आज मैं इस वीडियो में शेयर करने वाले हूँ ठंड या बरसात के मौसम में इडली Dosa batter को कैसे फर्मेंट करें और साथ ही कुछ टिप्स भी शेयर करेंगे जिससे इडली Dosa batter ठंड हो या बरसात बहुत अच्छे से फर्मेंट होगा। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपको आज की ये वीडियो यूज़फुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को Subscribe ज़रूर करें और बेल बटन को भी ज़रूर दबाएं ताकि मेरे आने वाली हर नई वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। सबसे पहले हम यहाँ पे कोई कप, ग्लास या कटोरी सेट कर लेंगे मेज़रमेंट के लिए और उसी से सारा मेज़रमेंट करेंगे। मैंने यहाँ पे मेज़रमेंट के लिए ग्लास लिया है और इस ग्लास से मेज़र करते हुए दो ग्लास चावल लेंगे, जो मार्केट में टूटे वाले यानी कि रॉ राइस आता है। कोशिश करें आप वो चावल लें और उसी ग्लास से मेज़र करते हुए एक ग्लास उड़द की दाल लेंगे। चावल और उड़द दाल की ratio two is to one होना चाहिए, यानी कि जितना हम चावल लेंगे उसका आधा हमें दाल लेना है। अब इसमें एक छोटा चम्मच मेथी के दाने ऐड करेंगे। मेथी के दाने batter में ऐड करना बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि ये batter को फर्मेंट होने में हेल्प करता है। अब हम सारी चीज़ों को तीन से चार बार पानी से अच्छे से साफ़ कर लेंगे। अब हम उसी ग्लास से मेज़र करते हुए आधा ग्लास पोहा लेंगे। ये मीडियम थिक वाला पोहा है और पोहा को भी पानी से अच्छे से साफ़ करके इसी में हम ऐड कर देंगे। पोहा idli batter में ज़रूर डालें, इसके दो फायदे होते हैं। पोहा भी batter को फर्मेंट होने में हेल्प करता है और इससे इडली सफ़ेद बनती है। अब हम इसे कम से कम चार घंटे के लिए अच्छे से भिगो के रख देंगे। चार घंटे के बाद आप देख सकते हैं सारी चीज़ें अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। तो अब हम एक मिक्सी का जार लेंगे और उसमें ये भिगा हुआ दाल चावल ऐड करेंगे। हमें मिक्सी में एक ही बार में बहुत ज़्यादा दाल चावल नहीं ऐड करना है, जितना आ जाए उतना ही ऐड करेंगे। और इसमें ये भिगा हुआ पानी ही ऐड करेंगे और इसे ग्राइंड करके एक पेस्ट तैयार कर लेंगे। ग्राइंड करने के बाद batter को हम एक बड़े से बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे। बर्तन आप यहाँ पे बड़ा ही लें क्योंकि batter फर्मेंट होने के बाद क्वांटिटी में डबल हो जाता है। अब इस batter में हम आधी छोटी चम्मच baking soda ऐड करेंगे। baking soda से batter हमारा छः से सात घंटे में ही बहुत अच्छे से फर्मेंट हो जाएगा।
अब हम सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे कम से कम तीन से चार मिनट के लिए। मिक्स करने के बाद एक बार मैं आपको batter की कंसिस्टेंसी दिखा देती हूँ। आप देख सकते हैं batter ना ज़्यादा गाढ़ा और ना ज़्यादा पतला होना चाहिए, बिल्कुल इसी कंसिस्टेंसी का होना चाहिए। अब हम batter को अच्छे से ढक देंगे और उसके बाद batter को हम इस तरीके से एक मोटा टावल या ब्लैंकेट से अच्छे से कवर कर लेंगे। सर्दी या बरसात के मौसम में यह सबसे ज़रूरी पॉइंट है क्योंकि इस मौसम में गर्मी नहीं होती है, इसलिए batter को किसी गर्म टावल या ब्लैंकेट में कवर करके छः से सात घंटे के लिए या फिर ओवरनाइट के लिए रख दें। इससे batter बहुत ही अच्छे से फर्मेंट हो जाएगा। मैंने यहाँ पे batter को ओवरनाइट के लिए रख दिया था। उसके बाद अब मैं आपको batter को दिखा देती हूँ। आप देख सकते हैं batter कितने अच्छे से फर्मेंट हुआ है। अब हम batter को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। batter को मिक्स करने के बाद आप देखेंगे कि batter में बहुत सारे एयर बबल्स बने होंगे। इससे इडली जो है बहुत ही सॉफ्ट और स्पॉन्जी बनता है। अब हम batter में आधी छोटी चम्मच नमक और आधी छोटी चम्मच चीनी ऐड करेंगे। आपको यहाँ पे और एक बात ध्यान देना है, batter को फर्मेंट होने से पहले batter में नमक नहीं डालना है क्योंकि नमक फर्मेंटेशन के प्रोसेस को स्लो कर देती है। नमक और चीनी को batter में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद idli Dosa के लिए batter हमारा तैयार है। और आप इस batter को कई दिनों के लिए फ्रिज में स्टोर भी कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।